जो असुर भी है, उन्में बहुत से हैं जो गिनके अदर देवता वाले गुण हैं। और कुछ देवता होंगे उनके अंदर असुर वाले गुण मिले। ज़ी राम किस शाप की बज़े से आये। राम जो है वो अफोल्डर है। उन्होंने हर बात, हर मर्यादा, हर रूर को अफोल्ड किया। लेकिन जब वही विश्णु यह तो मैं भी पहली बार सुनना हूँ, काफी फैस्नेटिंग है। रहा जाता है कि वहाँ पे शम्हाला में गल्गी का जनम हो चुका है। सत्यार जी आपने पुराणों के बारे में काफी कुछ पढ़ा है और आपने महागाथा जैसी किताब भी लिखी है। जिसमें चारो युगों की कहानिया हैं, ब्रह्मा की कहानी, विश्णु की कहानी और शंकर जी की भी कहानिया हैं उसमें। मैं आप से पूछना चाहूँगा कि इसमें आपके अराध्य कौन हैं या ऐसे कौन सा देव हैं भगवान हैं जो आपके बहुत प्रेवरेट हैं। मुझे हमेशा से विश्णु भगवान में बहुत शाधा थी। और महागात्या लिखने के बाद शाधा और बढ़ गई है, क्योंकि उनके बारे मेंले कि पता चला कि उन्को हर युग में श्राप मिला है और उन्हें जन कल्यान किया लेकिन रहर नारायनन का मतलब होता है और नाइरान का मतलब डिरिष्टि आरंब कीऄ तो सबसे पहले जो पदार्थ बना वो था पानी water water हर जगा पहला हुआँ झानी के ऊपर पाराब्रम ने एक अपना रूप लिया जिसको कहते हैं नर के रूप में लिया तो क्योंकि पानी को कहा जाता है नर और उभणों घर बनना है यहां बोला जाता है तो यहन से नाराय कहां की हम बात कर रहे हैं घनतों कि कि हमारे पुराणाओं में लिखी है और हममेंसे बहुत सारे लोग ऐसी क Face को नहीं जानते उनकी से की मीनिंग को नहीं जानते आपने बड़े अच्छी से बताया कि विष्नु का अर्थ क्या है नरायन का अर्थ क्या है और विष्नुक नरायन की उत्पत्ती हम कह सकते हैं संग सब्दोाट सेले घए मुझे लगता है कि मुझे दुनिया हो दुसे अधे राइन कोई व्ल्कौ। साग और मॉत्री यह करें उनंहें र Tigers क्रेasन किया होगा हम अम विश्णू उत्पत्य तो वही हूई कि मत्तिब样 ब्राब्रम ने रूप लिया जिसकी संसार में सिष्छी कारम हो और विश्णू को cutting Vitamin Ten Pressover , जो, रचना जो ब्रहभाजी हैं तो ऐसी तो कहानिया बहुत सारी हैं लेकिन उत्पत्ति उनकी हुई जब वह अवतार के रूप में उन्होंने सबसे पहले शुरुवात आई वह कहानी बहुत इंट्रिस्टिंग है उससे पहले विश्णु की विश्णु जी दिखते कैसे हैं इसके बारे में कोई है कि उनके शंक चक्र गदा पड्म को को बोलते हैं उनका फेवरेट है और उनको पदम नाभन भी कहते हैं उनकी नाभी तो ये सारी चीज़े उनकी है और शंक जो उनका बहुत फेवरेट है चक्र कैसे मिला इसकी कहानी बहुत इंट्रेस्टिंग है तो बोला जाता है कि जब विश्णु जी बहुत असुरों के साथ लड़ाई कर रहे थे और बहुत ठक गए थे क्यूंकि असुर मरी नहीं रहे थ तो समझ गए कि ऐसा हत्यार चाहिए जिससे कि उनको मारा जा सके तो उन्हों ने आके भगवान शिव की अराधना की बहुत सालों तक अराधना की शिव जी प्रकट नहीं हुए तो क्या करें तो नोंने फिर एक शिबलिंग बनाया और उसके ऊपर हर दिन वह एक हजार जी का तो उन्होंने क्या किया जब विश्णु जी फूल सजा रहे थे एक फूल उन्होंने छुपा दिया तो जब विश्णु ने गिना तो वहाँ पे सिर्फ 999 फूल थे तो सोचे कि आरे हजारवा फूल कहां गया और अगर नहीं मिलेगा तो पूजा अधूरी रह जाए तो क्या करूँ सोचने लगे फिर याद आए कि उनके जो भक्त हैं उन्हें कमल 9 बुलाते हैं इसका मतलब है कि उनकी जो आखें हैं वो भी कमल जैसी हैं तो उन्होंने अपनी एक आख निकाल कर लिंक के उपर रख दिया तो वो था हजारवा कमल का फूल तो शिब जी इतन तो उसका नाम भी सुदर्शन पढ़ा यह तो मैं भी पहली बार सुना है काफी क्रेस्टू जी का वर्णन क्योंकि हम अलग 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 देखते हैं इसलिए मैं प्रस्णाब से पूछा रहा है इसके बाद जैसे हमें हमारे कथाओं में बहुत सुनने को मिलता है दसा अवत क्यों लेने जरूरी पढ़ गए तो भगवान है तो उपर से बैठके कुछ कर सकते थे इतना दुख लेके इतना दर्द लेके आना पड़ा है कभी मचली बनकर कभी एक जंगली सुवर बनकर तो ऐसा सब क्यों करना पड़ा अपने चकाँ दुख और दर्द यह कहानी वहीं के गुरू थे शुक्राचारी के पिता थे रिशी भृगु और उनकी माता थी काविया माता तो एक बार क्या हुआ कि शुक्राचारी ने असुरों से बोला कि मैं जा रहा हूँ शिर्व के अराधना करने जिससे कि हमें एक ऐसी संजीवनी मिलेगी जिसे आप लोग कभी मरे करेंगे नहीं तो इस तरह हम देवताओं को हरा पाएंगे और जब तक मैं उसमें लीन रहूंगा आप लोग मेरे घर चले जाएए और मेरे माता पिता आपका ख्याल रखेंगे तो शुक्राचारे जी करने लगे यहां पे समाधी और सारे असुर पहुंच गए काविया मात उन्हें नहीं दूगी चाहिए यसुर हैं लेकिन अभी यह मेरी शरण में आए हुए हैं तो मैं उनको प्रोटेट करूँगी तो विष्णु ने बहुत समझाया यह नहीं समझी तो अल्टेमेटले विष्णु ने उनको मार दिया चक्रेस उनका गला काट दिया तो जब भ युग में संसार में जनम लेंगे इना मोटल फॉर्म इंसानी या चाहे जो भी फॉर्म है जो जिन्दा ने रहेगा ज्यादा मोटल फॉर्म में जिन्दा रहेगा और आप वह सारा इमोशन हर दुख आप सहेंगे जो हम सहते हैं तो वहां से अवतारों की बात शुरू खाब के वज़े से भी कल्यान हुआ संसार का तो बहुत इंट्रिंग रिलेशन विश्टु बिसिकली एक श्राब की वजए से लेना पड़ा और मिर्त्यू लोग पर आना पड़ा कवे किसी क्रियेचर के रूप में बड़ इस वह बड़ी खूब शूर्ति हैं अगर आपने कि सबसे पहला उतार तो मतश्य उतार हुआ जिन्होंने मन्नों को बचाया इसके वारे मैं ही थोड़ा कुछ बता रहता हूं मैंने पड़ा है तो जैसे हम कहते ना प्रले आएगी इसलाम में कहा जाता कियामत आएगी तो कयामत आने वाली थी तो वहां पर भगवान ब्रह्मा को जो इस्पीसी थी जानवरों की भी थी पौधों की भी थी ताकि यह सब घटा करके नए चीज सुरू कर सके मन्नों को उठाया जाता है कि आप उनका नाम तो राजा सत्यदेव को चुना जाता है कि आप नए युक की शुरुवात करेंगे और आपको बस परले से पहले इ है उसका प्रबंध अपने आप हो जाए यह जा इसलिक आंगे एक शुरुटी समय जी कलेकर आते हैं जो की मैने लेका जोगी को प्रण में रखते हैं अगले دिनुद्र गड़ी यह जाथे बड़ी हो जाति है यह भी बढ़ी हो जाती है तो यह पिर दम गुड़ जाएगा उसे नदी में रखते हैं और इसे करकर कि इवेंचुली मतश्यावतार इतना बड़ा सवरूग ले लेते हैं जब परलय आती है तो यह नाव बनाते हैं उस पर रखते हैं और इन सारे आइटम सो लेकर अगले पहला विश्णू जी का उतार उसके बाद दूसरा ओतार आइगेस कुरुमा ओतार जो कि शमुद्र मनृतार में वो है थोड़ा सा कुछ लोग कहतें कि आउतार था कुछ लोग कहतें मतलब दरशा अवतार थो था वड़ी दरशा आ जाता तीसे अवतार से वाप की बारी आप बताना सुरू करेंगे तीसा तो नर्स्यम अवतार है जब तो हिरने कश्यप नाम का राक्षस था जिसका बिटा था प्रहलाद प्रहलाद बहुत भक्ति करता था विश्नु की तो उसकी पिता हमेशा नराज रहते थे कि हम असूर है हम राक्षस है तुम हिरने कश्यप ने का कि अब तुम्हें जिन्दा नेर रखा जाएगा तो जितनी उसने प्रहत ने कि उसको मारने की हर बार वां बचता गया रर बार विशनु नो सकी जान बचाई तो finally उन्हें कहा कि अच्छा अगर तुम इतना मांगते हो विशनु को बताओ कहाल है तुम वर्दान दिया था ब्रह्मा ने, कि तुम्हारे मृत्यू नहीं हो पाईगी, ना मनुष्य मारेगा तुम्हें, ना तुम्हें कोई जीव जन्तु मार सकता है, ना तुम दिन में मर सकते हो, ना रात में मर सकते हो, ना तुम घर के अंदर मर सकते हो, ना घर के बाहर मर सकते हो, और ना तुम्हें कोई metal मार सकता है, ना तुम्हें कोई wood की चीज़ मार सकती है, तो उसने सुझाए कि मैं अमर हूँ, जो इतने सारे condition से यह फुल्फिल होई नहीं पाएंगी, तो जब दरस्म उस रूप में आए, तो इसी रूप में इसी लिए आए, क्योंकि वो आधे इंस पर रख के मारा, तो तब वो ना तो धर्ती थी, ना अकाश था, ना अंदर था, ना बाहर था, और क्योंकि वो ना metal से मरेंगे, और ना wood से मरेंगे, उसने अपने नाखुनों से उसका पेट चीर दिया, तो इस वजए से नर्सिम आवतार बने, और उन्होंने उसको मार के साथ को मुक्ते दिलवाई, एक बड़ी फेमस मूवी आई थी पहला तो पुरान टाइम की है, भग तो पहला था, उसके बाद नर्सिम आवतार जब इन्हा कश्चप का वद करते हैं, तो इस तरह से गुसा करते हैं, कोई उनको शान्त नहीं कर पा रहा है, और इसके बाद भी एक कथा है, जिसे बाद शिव आते हैं, बिल्कुल, यह बहुत लेसर नोन स्टोरी है, कि नर्सिम क्योंकि मारकी उनके अंदर इतना क्रोध हा गया था, कि वो पूरे ब्रह्मान में घुमने लगे, और हर स्रिष्टी को वो मतलब थ्रेट बन गए, कि अभी कुछ भी कर स उनका गुस्ता शांत नहीं हो रहा था, पैसे शांत किया जाए, और कोई जा नहीं रहा था, उनके पास सबको भै लग रहा था, उनकी इस वरूप से, तो शिव जी ने एक रूप लेर्स को हम शरब नाम से जाना जाता है, शरब का मतलब होता है बर्ड, तो वो जो बर्ड भी था, वो भी एक मैगनिफिसेंट फॉर्म था शिव जी का, उसके हजारों पंक थे, हजारों उसके आखें थी, और हजारों उसके टैलन्स थे, जो क्लॉज थे, तो उस रूप में शरब ने और नरसिमा के बीच वार छिड़ा, तो बहुत देर चलता रहा, अल्टेमिटल और शिव जी, और नरसिमा और विष्णू जी, यह जो कहानी है, यह और एक बहुत इंट्रेस्टिंग एक्वेशन है विष्णू जी और शिव जी की, जो पुराणे आपको बहुत मिलेगी, मनलब यह शिव जी और विष्णू जी फाइट करते हैं, आगे भी कहानिया आप या कताएं आप हमें सुनाएंगे, इसके पीछे भी बहुत बड़ा मेसेज है, कि जब भगवान ले रहे हैं कोई आउतार, तो वह भगवान नहीं भी हैं और हैं भी, बिल्कुल, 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 अदर्वाइस क्रोध इतना कि भगवान कंट्रोल ले पार हैं, यही श्राप का कारण आएगे, मिर्ति व लोक का असर है, यही दुख है, यही पीरा है, जो की भगवान होते हुए भी उनको सायध यहां पर जहिलनी पादारा है, इंडस्टिंग स्टोरी, और एक कहानी है जय विजय की, और मैंने जहां तक मुझे याद आ रहा ह यह विजय कौन है यह वैकुंट के द्वारपाल थे जानते हैं जो सबसे हाइस्ट जगे है यूनिवर्स में जहां पे विश्णु रहते हैं वहां पे सिर्फ आप पूरी तरह से लिबरेटेड हो वही वैकुंट पहुन सकते हैं तो वैकुंट के द्वारपाल थे जय और विजय अब हुआ यह कि ब्रह्मा के चार मानस मुत्र थे जब प्रह्मा ने पहले बार सिष्टी किरचना की तो उनके मानस से चार बेटे निकले जिनको आप मानस मुत्र के नाम से बोला जाता है और वह देखने में च करना है हमें तो बोलते हैं बच्चे नहीं आ सकते वैकुंट के अंदर उनका वही स्वरूप था तो वह समझ नहीं पाए तुरों ने वह अंदर जाने से मना कर दिया तो मानस मुत्रों ने इन दोनों को श्राब दिया कि आप वैकुंट में हो आप डिविनिटी के इतने करी देते हैं कि अब आप भी नीचे प्रिच्वी में जनम लोगे और आप वैकुंट से और विश्नु से दूर हो जाओगे यह श्राब देगे वो चले गए तो जय विजय ने आके विश्नु के पैर पकड़ लिए कि हम आप से दूर नहीं रह सकते आप इस श्राब का निवार या तो आप सिर्फ तीन जनम लेए धर्ती तेर्ओ लें पर मेरे शट्रू रहेंगे तो आप क्या चुनेंगे भक्ती चुनेंगे या शट्रूता चुनेंगे तो इनका लव इतना था कि इन्होंने हेट्रेड को चुना कि चाहे हम तीन जनम ही ले चाहे आपके शत्रों ही बने लेकिन हम सिर्फ तीन जनम आपसे दूर रहा सकते है साथ जनम बहुत जादा है मतब उस हेट्रेड में भी एक लव की quality है तो विश्ण ने का ठीक है फिर आपको मैं तीन जनम देता हूँ पहले जनम में आप हिर्यन याक्षु और हिर्यन कशिफू बनेंगे दूसरे में आप रावन और गुम्भकंड बनेंगे और तीसरे में अब शिशुपार और धनवंत्री उसका जो कजिन है वो बनेंगे और उन्हें का कि ठीक है और हर बार आप बस ये क्रिपा कीजएगे कि इन तीनों बार आप ही हमारा वद कीजएगा तब ही हम वापस वैकॉंट में मुक्ती मिलेगी हमें तो हर बार वही हुआ इन्होंने जनम लिया असरों के रूप में शत्रुदाती विश्णू के साथ हर बार विश्णू ने मारा लेकिन अंडरलाइन जो इमोशन था वो लव था वो भक्ती थी कि भक्ती के वजए से वापस वो वैकॉट उठाए कि वर सनातन धर्म की कथाएं सुनके मैं इतना फैशनेट हो जाता हूं कि एवरिटिंग इस इंटर लिंग एक कदम आगे आने वाले हजार दर्वाजे खोल रहा है और उन दर्वाजों में रखने में वाले कदम और दर्वाजे कोलते हैं यासे की सट्यूव की भात करें तो शत्यूव रह के ऐसी उस दर्यवता है औरzw सब्सक्राइब है तो ये भी कितना ब्यूटिफुल मीनिंग है जय विजय ही कारण वने उसकी वज़े से लेना पड़ा तो एक ये भी शुरा फुल्फिल किया आप ने बताया ब्रुगुजी और काट्री जी वाला उसकी वज़े से दसा अतार लेना पड़ा हमने नशिम्मा क पुराणों में आपको मिलेगा कि बहुत ग्रे जॉन है तो जो असूर भी है उनमें बहुत से हैं जो जिनके अंदर देवतावाले गुण है और कुछ बहुत अhone के अंदर असूर्लावाले मिलें आफ। एक जिती करके महिला थी दिती को य वर दा है कि आपका जो बेटा पैदा होगा, वो इंद्र को मारेगा, तो इंद्र ने उनके गर्ब के अंदर घुसकर उस फीटस को मार डाला, तो ये देवताओं ने ऐसा भी काम किया है, लेकिन जो राजा जो बहुत फेमस हुए, जिनका नाम था बाली, बाली ऐसे तो असुर थे, ले और उन्हें वहाँ पे बोला कि मैं तीन चीज़े मांगूगा, और बाली बहुत जेनरस था, उसके कुछ की मांगों वो दे देते थे, तो जो मांगें मैं आपको दूँगा, वहाँ पे शुक्राचार्य भी थे, जो बाली को रोक रहे थे, कि नहीं, मुझे कुछ तो गरत लग रहा है, कुछ तो छल कपट है इसमें, तुम सब कुछ मत मान दो, उसका नहीं, जो मांगा जाएगा, वो मुझे देना है, मेरा नेचर यही है, तो क्या चाहिए आपको, तो वामन ने बोला कि मुझे मेरे पग के अनुसार, तीन पग भूमी की स्वर का या भूमी का अ होने लगा, और वो बनके त्री विक्रमा, जो सरूप है विष्णू का, जो कॉस्मिक है, और उसमें जब आया, तो जब पहला उन्होंने पाव रखा, उसमें पूरा स्वर्ग नाप लिया उन्होंने, जब दूसरा पाव रखा, तो पूरी धर्ती नाप लिए उन्होंने, बोला आप तीसरा पैर कहा रखू में? सबतों मैंने नाप लिया, तो अभी कहा रखू में? बाली समझ गए कि जो वामन आया है, ये विश्णू स्वैम आया है मेरे पास, तो वो छुक गया और कहा कि भगवन तीसरा पैर आप मेरे सर के उपर रख लीजे, कि और कोई जगा ब एक बार वापस आते हैं from hell to meet his devotees, तो ये उनम की कहानी है बाग कि इसी में मुझे एक कथा याद आ रही है, जो आपने कहा ना कि शुक्राचार को पता चलगा, आफ्टर राल शुक्राचार एक गुरू है, बिल्कुल, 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 उनकी नॉलेज है, उसकी हमें रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, भले उनके असुर सिष्ष हैं, हमारे जैसे जोतिश में शुक्राचार शुक्र ग्रह को रिप्रेजन करते हैं, जो कि भोग, विलास्ता, जितनी असुरी प्रवर्तिय हमों, बाया होता है, जो हमें सब को चाहिए, जो सब को रिप्रेजन कर अपना नुकसान कराने के लिए रेडी थे, इवन नुएंग कि यार ये सब असुर हैं, तो गुरु और शिष्ष की जो रिलेशन्शिप है, तो शुक्राचार बहुत बहुत बहतरीन तरीके से दिखाते हैं, जो वामन जी ने अवतार लिया, वामन जी आते हैं, बाली से प आपने मान लिया है, बस मेरे कमंडल से पानी पी लिजे, तो शुक्राचार बहुत छोटा सा रूप लेकि उस कमंडल के नली में जाके बैठ जाते हैं, ताकि बली पानी ना पी पाए और ताकि ये चीज स्टार्ट ही ना हो, आउट ऑफ जेनरिसिटी कि मेरा सिष्ष बच जाए, बट अब भवान विश्णु तो विश्णु है, उनकी लीला से आगे कौन है, तो यहां सब जोतिस का कनेक्शन ऐसे बैठता है, क्योंकि शुक्राचार का नेचर ऐसा है कि वो अपना नुकसान करा के दूसरों की मदद करते हैं, अपने शिष्चों की मदद करते हैं एसा ही नेचर, नेचर 6, 15 और 24 बॉर्न लोगों का होता है, 6, 15, 24 को अगर किसी का जन्म हुआ है, तो इस देखी जाती है, यह खुद को डिसपॉइंट करके दूसरों की मदद करते हैं, तो यह इनका एक लक्षन है, जो कि कॉमनली देखा जाता है, जिनका हो, वो कॉमेंट परश्चराम की सबसे जो फेमस कथा यही है, कि जब वो पैदा हुए, तो उनके फादर, उनकी जो मदर थी, उनसे एक गलती नहीं बोला जा सकता, बेसिकली हुआ यह था, कि वो नदी पे पानी भरने गई थी, और उनको एक हलका सा एक ग्लेम्स मिला, कि कुछ गंदर जा रहे थे, तो एक पल के लिए उनके अंदर एक डिजायर आ गया, कि बहुत हैंसम गंदर थे देखके, तो जिससे उनका सतित्व नष्ट हो गया, उस एक पल के लिए, तो जब वो आये, तो उनके हस्बंड जान गये थे, उनका नम जमदगनी था, जो पिता थे, जमदगनी परशुराम था, उसमें बिना कुछ बोले, बिना कुछ हुए, एक जटके में वो काम कर दिया, और जब पिता ने कहा तुमने कैसे क्या बोला, यह आपका आदेश था, और पुत्र होने के नाते, यह मेरा कर्तब यह था, तो वहाँ पे बहुत खुश हुए, अपने बेटे पे बेटा कि जो चाहे मांग लो, मेरे माता को आप फिर से जीवित कर दीजिए, तो माता फिर से जीवित हुई, और उने का जिससे काटा था, परशु था, तो महां से उसका नाम परशुराम पड़ा, तो महां से फिर आगे कहानिया बढ़ती है, जब जमदगनी को एक आप परशु रहा के सब को मार के वह घाए को चीन के ले गये थे, तो परशुराम ने वहां से प्रण लिया कि जो खत्रियं हैं, जो वो हैं, जो अपना पावर का मिस्यूज करते हैं, इनको मैं धरती बे रहने नहीं दूँगा, तो उनने सब चम्हसे उस राजा को मारा, ज वहां पर पांच लेक्स बने जिनका नाम पंच तत्व या कुछ ऐसा नाम आता है और उसी जगे को बाद में मिटी इतनी लाल हो गई कि वहीं पर कुरुशित्र के लड़ाई आगे जाके हुई थी तो उसी जगे पर शामत पंचक उस नाम का मुला जाता है यह भी मैं पहली ब घाई जी बिल्कुल फ्राइम जी का वहां पर विवा हो रहा है सीटा जी के सांथ और हमें दौपर दोपर में दिखते हैं बिल्कूल बिल्कूल तो यह चिरन जीवी हैं परशुरामि जो की हर युद्वीं और आभी भी कहीं होंगे जारे बिल्कुल उसाथ जीसे हम बात कर तो परशू राम जी होगे उसके बार हमारे दो आते हैं जो कि बहुत हो के इस्ट देव हैं सबसे पहले शीराम किस शृप की वज़े से आए तो राम जी के बारे में बहुत कथाएं हैं और उसमें शृप का भी बहुत important रोल है एक कहानी है व्रिंदा की तो उसमें एक कहानी ह कि विरंदा की जो हस्बन थे वो राक्षस थे जलंधर नाम था उनका और विरंदा डेवटी थी विश्णु की और विरंदा इतनी बड़ी डेवटी थी तो उसका जो सतित्व था उस सतित्व के वज़े से जलंधर को कोई मार नहीं पाता था उसका जो पावर था उसी से आता था अपनी वाइफ की सतित्व के वज़े से वो इन्विंसिबल था तो फिर देवता ने कहा कि इसको अगर मारना है हराना है तो हमें वरिंदा के सतित्व को नश्ट करना पड़ेगा तो विष्णु को बोला गया कि आप क्योंकि उन्ट के इष्ट देव हैं ये काम आपको करन पड़ेगा तो विष्णु ने बहुत ही चक्ति हुए लेकि उनको पता था कि अब जन कल्यान के वज़े से ये करना है तो विष्टु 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 विष्टा के पास गये जलंधर का रूप लेकर तो इधर देवता जलंधर के साथ लड़ रहे हैं बैटल फिल् बहुत है तो जब विष्टु अपने रूप में आये तो विष्टा ने शराप दिया कि आप मेरे इश्टदेव थैं अगर आप मांग लेते तो मैं वैसे ही दे दे दी आपको लेकिन आपने जो मुझे चला है दूसरे का रूप लेकर चला है मैं आपको दो शराप देती एक तो ये कि जिस तरह आपने रूप बदल कर मुझे चला, आगे जाके आपकी स्त्री को भी कोई रूप बदल कर आके चल के ले जाएगा, जो रावण आता है, और जिस तरह आपने मुझे अपने प्यार से अलग कर लिया, आपका प्यार भी आपसे अलग हो जाएगा, तो सी इता को राम से दूर कर देता है, वो श्राप यहां से connection यहां पे है, उस कहाली की. एक और इसकी कथा है कि नारद रिशी की कथा है, वो भी connected है इसके साथ, तो एक बार नारद जी एक स्वैंबर में गया, जहां पे एक बहुत ही खुबसूरा प्रिंसिस का स्वैंबर हो रहा था, उसको पता ने था कि वो अच्छी लक्षमी जी है, वो किसी दूसरे रूप में हरी का मतलब तो है विश्णु जी, लेकिन हरी का और एक मतलब है बंदर, तो विश्णु जी ने उनका मुह बंदर जैसा बना दिया, वहाँ पर चले गए, उस वक्त वहाँ पे कोई शीशे तो थे नहीं, तुरुन पता नहीं चला, लोग मुझे देखे क्यों हस रहे हैं, जब हसने लगे, जब वो राजकुमारी भी हसने लगे उसकी ओपर, तब उन्होंने पानी में देखा, कि उनका मुह बंदर जैसा हो गया था, तो वहाँ पे नारज जी ने विश्णु को श्राब दिया, कि आपको और जो प्यार है, आपस अलग हो जाएगा, और आपको उस उसके बार श्री राम का जन्म होता है, श्री राम को यहाँ पर भी कहए कही के श्राफ मिलता है, बिल्कुमिस के अंदर अविश्णक ऑन्र जाते हैं, और कहा जाता है कि इसलिए बन गए, और हमको सिखाया जाता है कि आपको भी अगर जीवन में सफल होना है तो अपनी अध्या यानि अपने कमफर्ट को छोड़ना पड़ेगा और लंका जीतने के लिए संघर्स करना पड़ेगा बीच में कई वानार आएंगे आपका साथ देंगे और फिर आप अपनी लंका को विजय करेंगे तब आपकी स लिटायू एक गिद्ध हैं वो भी उनका साथ देते हैं उसके बाद जामबंत हैं लीच हैं काफी सारे पशू उनका साथ देते हैं यह तो है रमायड की का था जो की त्रेता यूग में है और यहां पर दौपर का बीच बोया गया इसके बारे में आप बताईए तो बहुत फेमस एपिसोड है रमायड में बाली और सुग्रीव जहां पर राम पेड की पीचे छुपके जब दोनों भाईयों में यूध चल रहा है राम पेड की पीचे छुपते हैं और छुपते हुए वो तीर मारते हैं जिससे बाली के मृत्यों हो जाती है तो वहां पर बाली रा को श्राब देते हैं, कि जिस तरह आपने पेड के आड के पीछे छुपके मुझे वार किया, जबकि मैं युद कर रहा था किसी और के साथ, उसी तरह आपकी मृत्य होगी द्वापर योग में, तो आगे जब कृष्ण के मृत्यू का समय आता है, तो वो भी उसी तरह पेड के पीछे छुपके वो तीर चलाता है, और वो आखे अनके पैर में लगता है, वहां कि रिष्ण के मृत्यू होती है, तो इनके मृत्यू का जो कारण है, उसका बीज आपको त्रहता युग में मिलेगा, रामायन के एक अथा में मिलेगा, अच्छे यहां पर त्रहता यूग म मिलती है, नागो की बहुत कहानिया है, एक जो बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है कि नागो की जो माता थी, उनका नाम था कड्रू, और उनकी बहन थी विनाता, विनाता के कोई बच्चे नहीं होते थे, तो विनाता को बहुत दुख होता था, तो विनाता को ब्रह्मा ने द बजार नाग वाले पुत्र थे तो उसको बहुत जलेसी होती थी अपने बच्चों से तो उसने एक अंडा क्या किया है उसने इंपेशन्स में खुदी फोड़ दिया तो वहां से एक हाफ फॉर्म्ड लड़का निकला उसने कहा कि तुमने तुमने वेट नहीं किया मेरे लिए तुमने वज़े से मेरा शरीर हमेशा आधा ही रहेगा तो मैं तुम्हें श्राब देता हूँ कि जब तक तुम अगर तुम इस अंडे को वेट नहीं करोगी तुम्हें कोई बेटा नहीं मिलेगा यह कहा कि वो चला गया वो नदी बन गया इस अंडे के लिए वो वेट करती करती रहे फाइनली एक दिन वहां से गरुड निकले तो गरुड और नाग जो अचली एनिमीज हैं यह दो एक दो बेहनों के बच्चे हैं वहां से निकले गरुड तो यह बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है फिर आगे जलका और कहानी है कि विनाता और कड्रू के बीच एक बेट हुआ कि जब सागर का मंथन हुआ तो उसमें से एक घोडा निकला उच्चे श्रवा जो बहुत देखने बहुत सफेद होता था तो दोनों बेहने उसको देख रही थी बहुत दूर से तो कड्रू ने कहा कि बहुत अच्छा है लेकिन उसका जो पूंच है वो काली है विनाता कान बिल्कुल नहीं पूंच भी बिल्कुल सफेद है तो दोनों में ठन गई कि सही कौन है तो दोनों ने बैट किया कि अच्छा चलो हम पास से देखते हैं और जो सही निकलेगा कल हम जाके देखेंगे और जो सही निकलेगा उसे दूसरे का दास बनके रहना तो जब लोग वापस घर गए तो कड्रू के बच्चों ने बोला कि आपने गलत बोला है उसका जो पूंच है वो आक्चली सफेध है काला नहीं है तो कला भार जाएंगी बैट तो कड्रू ने बच्चों से खा कि एक काम करो तुम सब नाग होना कल सुभे जब मैं जाओंगी विनाता के साथ उससे पहले तुम पूंच के चारो तो लिपट जाना ताकि वो काला ही लगे और मैं जीत जाओंगी तो मान गये तो जब दोनों बहने गई तो पूंच काला दिखा तो फिर विनाता मान गई कि भई मैं गलत थी तो वो फिर कड्रू की दास बन गई और जब गरूर पैदा हुए उस अंडे से पैदा होने के बाद उन्होंने अपने माता को छुडवाया वहां से लेके तो ये बहुत इंटरेस्टें कहानी है नागों के और गरूर के वज़े से जो शुरू से उनके एनिमिटी है वो इसी वज़े से तो जैसे गरूर पुरान भी है अपने पढ़ा है गरूर पुरान में कहा जाता है काफी रहश्माई है काफी सजाओं के बारे में बलकुल जो एक अहां परिचित मूवी आई थी उसमें जो सजाएं दिखाएं ऑश्र में कुम्भी पाक्तम है फारी चीजें प्रूर के परद्धा है जो कि यह समझाती है कि जो होना है वह होगी रहे गारे जोतिश में भी यह बोला जाता है कि जो इवेंट कुली प्रडिक्ट कर रही है कि आपका एक्सिडेंट अगर लेस अपोस होना है तो यह हो कर रहेगा ठीक है आप उसके लिए उल्टे खड़े हो जाओ या कितने भी उपाये कर लो आप उस मिलने जाते हैं तो यह पर एक महफिल सी सजी होती है बाकि सभी देवि देवता भी आयो होते हैं यम्राज भी आयो होते हैं यम्राज बडिभी लगा कर एक पक शिकका देखना है SHbook brauch पांट को लगत लगता है यम्रां इश इस इसमाने जांगता है लिता लगता है कि मेरे रहते हुए मेरे बर्ड को कोई कैसे नुकसान पहुचा सकता है तो गरुन इधर उधर देखते हैं उसको पकड़ते हैं उसको बहुत तेज गती से उड़ते हुए दूर एक जंगल में पेड़ पे छोड़ाते हैं अच्छा और फिर वापस अले आते हैं रिल कोड़ों किलो मीटर एक पेड़ पर बैठके नाग अजगर इसको चबाएगा वैसे होनी है पर मैं सोचा दिया महां तक पहुचेगा कैसे तो तो तुमने वह पहुचा दिया तो जब हम चीजों को बदलने की सोचते हैं तो हम बिसिकली उस इवेंट के होने का कारण बन जा बन जाते हैं और एक मूवी आई है प्रीडेस्टिनेशन बहुत पुरानी मूवी है उसमें इस कॉंसेट को बहुत अच्छे से समझाया गया है जो कि हमें गरुण की कता से बिल्टा जलता है ले सब्सक्राइब पास्ट और फ्यूचर में जा सकते हैं तो आपको लगेगा क इसके मेरा फ्यूचर में एक्सिडेंट और है या पास में एक्सिडेंट हुआ मैंजा कर देता हूँ यह यह घृत dernière की आप हैं इतना सयंटिफिक लोम कोशतमोस के बारे में बताया गया है कॉंटम फिजिक्स के बारे में बताया गया है मीने चल्ध confrontation के जा सकते हैं रमाय्य में मर्यादाएं बनाई भगवान श्री राम ने और स्रेकर्ष ने उन मर्यादाओं को चैलेंज किया इसके बारे में कुछ बताईए यह बहुत इंट्रिस्टिंग एक्वेशन है राम और कृष्ण को अगर आप देखें दोनों विष्णु के अफोल्डर थे लेकिन जब वही विष्णु द्वापर यूग में कृष्णे बन के आये तो ही वस दी अप्रूटर तो जो अफोल्डर था वो अप्रूटर बन गया हर लोग को चैलेंज किया गया हर रूल को तोड़ा गया जहें महाभारत का वार ही आप देख लो जिस तरह उनका ये थौट था कि एक चीज़ को दस तरह से आप इंटिप्रेट कर सकते हैं तो उनका जो ये जो दो अलग अलग स्वरूप है एक ही भगवान के क्योंकि उनका योग भी अलग था तिरता योग में जो आपका शत्रू था वो आपके घर के बाहर था आप यहاں हैं शत्रू आप आयोध्या में है शत्रू लंका में है बाद़रायम आप महाभारत योग में आते हैं वापर में, तो जो values हैं, इतनी खराब हो गई हैं, कि अब शत्रो आपके घर के अंदर या आपके अपने ही आपके शत्रो बन गए हैं, तो हर यूग के हिसाब से, विश्नु अपने आपको ढालते रहे, तो जहां पे अपोल्डर बनना था, वहाँ पे राम ने अपोल्ड किया, या अप्रूटर बनना था, खृष्न ने अप्रूट किया, और एक बहुत interesting symbolism अगर इसमें आप देखें, राम सूर्य वंशी थे, तो जो सूर्य होता है, वो एक तरह का ही रहता है, उसमें कभी आप change नहीं notice करेंगे, उसका जो उनका, सूर्य का shape जो है, sun का, वो stable रहता है, वैसे ही राम भी stable थे, खृष्न जो थे, वो चंद्रवंशी थे, चंद्र का रूप बदलता रहता है, कभी आधा होता है, कभी पूरा होता है, कभी गिबस होता है, अलग-अलग फॉर्म होता है, तो इसलिए उनका जो thought भी था, कि आप कोई एक truth नहीं है, उसके पर अलग-अलग रूप हो सकते हैं, तो ये symbolism भी उनका ingrained है, उसी दोनों के बीच में, तो ये जो सूर्वन्षी और चंद्रवन्षी के आप बात कर रहे हैं, ये कहां से start हुआ? तो सूर्वन्षी शूरू हुआ सूर्य से, सूर्य के जो सबसे बड़े बेटे थे, मनू, मनू को बोला जाता है, कि जो हमारा human race है, तो मनू से हम सब पैदा हुए हैं, इसलिए हम मनूष्य बोले जाते हैं, या मानव बोले जाते हैं, तो मनू was the first man, तो वहां से सूर्य वन्षी बने, और चंद्र वन्षी जो आए, वो बुद्ध से आए, तो चंद्र का relation हुआ तारा के साथ, तारा वैसी तो स्री थी ब्रिहस्पती की, जो देवों के गुरू थे, लेकिन ब्रिहस्पती हमेशे अपने हवन में बिजी रहते थे, तो तारा बहुत अकेली फील करते थी, तो तारा का affair हुआ चंद्र के साथ, और जब affair हुआ, तो और वो उसके साथ रहने लगी, तो ब्रिहस्पती ना आके बोला कि I want my wife back, लेकिन चंद्र ने मना कर दिया, कि अब ये मेरी बीबी है, तो एक war छिड़ गया, जिसका नाम था तारक मय वार, जहां पर एक आधे लोग चंद्र के लिए लड़ रहे थे, आधे ब्रिहस्पती के जाना तुम्हें उसी के पास पड़ेगा, तो कहते हैं मैं चली जाओंगी, लेकिन अभी मेरे गर में जो बच्चा है, क्या वो उसको अपनाएगा, जो चंद्र का बच्चा है तो चंद्र ब्रिहस्पती मना करता है कि मैं नहीं करूँगा, लेकिन देवता कहते हैं नहीं, ultimately you are the husband तो तुमें भी इसका बाप तुमें ही बनना पड़ेगा, तो ब्रिहस्पती बहुत hesitatingly accept कर लेते हैं लेकिन he curses the child, श्राब देते हैं उस बच्चे को, कि जब यह पैदा होगा he will be a neuter he will neither be male nor female कोई gender नहीं होगा इसका तो वो पैदा होता है as buddh और दूसरी तरफ एक character है सुद्यूमना सुद्यूमने राजा होते हैं, तो एक बाद वो जंगल में जाते हैं, तो suddenly he turns into a woman समझते हैं कि यह मेरे साथ क्या हुआ या human अंदर आएगा तो he will not be, he should not seek पारवती in that form जब हावानी क्रीरा चल रही है तो वो immediately female बन जाएगा तो तो वहारे साथ वही हुआ है तो लेकिन मैं तो राजा हूँ, my country needs me हाकुने बिकाम वोमन तो शिव जी कहते हैं, ठीक है मैं मोडिफाई करता हूँ इस श्राब को तो एक मही ने मर्द रहोगे एक मही ने और बन जाओगे तो एक तरफ है बुद्ध इसका कोई gender नहीं है, ना male ना female एक तरफ है सुद्यूम्ना जिसके पास दोनों gender है as a male ही सुद्यूम्ना, as female ही बिकम्स इला, तो इला और बुद्ध की शादी हो जाती है और यहां से चंद्रवंशी डिनास्टी शुरू होती है यही से साथ LGBT community का जो एक sense है, जो हमें पुराणों में बिलकुल, तो एक जो mention है, यहां से भी आपको नहीं है, जेंडर्स की, तो चंद्रवंशी जो ethos है, वो भी है कि इसमें कोई stability नहीं है, you can interpret it in different ways तो जब कृष्ण चंद्रवंशी बनके पैदा होते हैं उनका थौट यही है, कि एक चीज़ को आप हजार तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं तो यह थौट यहीं से आता है, यहाँ पर आपने बुद्ध की बात करी, चंद्र की बात करी, ब्रश्पती की बात करी है, यह सब मेरे डोमेन में आते हैं थोड़े-थोड़े, तो जिस तरह से आपने का ना कि ब्रश्पती अपनी पूजा या विधी विधान रहते हैं कि वह अपने वाइब को समय नहीं दे पाते हैं और यह एक्शुल में जिसकी जोतिश की कुंड़ी में ब्रश्पती बलवान है ऐसा व्यक्तिना ऐसा ही होता है कि इसे पूजा पार्ट और वैरागी में बड़ा सुद्ध होना पड़ेगा क्योंकि मैं आप लोगों से बहुत ज़्यादा सुद्ध हूं मेरा फेवर और मुझे परात करने के लिए आपको बहुत सदाचार फॉलो करना पड़ेगा इसलिए जब जोतिश में उपाये बताया जाते हैं ब्रश्पती को स्ट्रॉंग करने के उसमें यह पहला उपाय है कि यूशूड फॉलो सदाचार आपको सदाचारी जीवन जीना पड़ेगा ब्रश्पती को कुछ करने के लिए तो यह ब्रश्पती की है चंद्रमा में आपने बताया है कि वह चेंज होता रहता है इस वाए चंद्रमा को अंग जोतिश में नंब देवताओं का भी दोस्ता है तो प्लैनेट्स के बिसिकली दो भाग होते हैं गुरूपे जिसमें हम बैनेफिक प्लैनेट्स बोले जाते हैं जिसमें शुक्र आता है और गुरूप भी जिसमें हम थोड़े से शनी मंगल ऐसे पर मरकुरी इसको बीच में रखा जाता है यह सकता है इधर भी आ सकता है तो बुद्ध ऐसा भी माना जाता है जोतिश के यही कॉंसेप्ट है जो कि पुराणों से लिए गया है और आपने 29 के बात की तो मेरा बट्रेट 29 अक्टोबर है तो शायद इसने वज़े से चंद्र मुझ पर भी हावी है तो हम चंद्रवंशी है और यहाँ पर एक शूर पुत्र करण भी है बिलकुल तो क्या वो शूर बंशी में आएंगे हां कि उनके पुता तो सूरिय ही थे तो शायद इसलिए आपने मुझे साथ ऑफलाइन बताया भी था कि करण क्यों अलग हुए पांड़ों से क्यों उनका बहुत इंट्रेस्टि आया क्योंकि करण जब सूर्य वंशी बना क्योंकि जो पांड़ों कौरव थे जो कुरुवंश था वो चंद्रवंशी था तो अपने बर्थ से ही करण वस इनलिजिबल टू रूल तो वहां से डाट इस रीजन वाइज वाइज में सूर्य वंशी कि चाहे वो आगे कुछ भ कई ना कहीं भाईयों की कि कहानी हैं तो कहीं ना कहीं वारव प्रधार्स महा भारत ऑर फ्रेता यूग goofs में सीरम में भाई साथ हैं और एक तरफ लक्ष्मन और राम साथ हैं जो दोनों क Market है और विभीशन को अगर आऊ देखते हैं तो विभिष्ण रावन से अलग हो जाते हैं और यह कारण बनता है रावन के हारने का और इसको भगवान श्री राम ने रामचरीत मानस में कहा भी है सुत्वित नारी भवन परिवारा मिलें जाएं जग बारहीं बारा अस विचार जगों जागईं ताता मिलें न जगत सहुद भ्राता कि सुत्वित नारी नारी धन ये सुख ये परिवार ये बंगला गाड़ी आशो अराम बहुत मिल जाएगा लेकिन मैं इतना अभागा हूं कि मैंने अपने वाइप को भी खो दिया और मैंने अपने भाई को भी खो दिया ये तब का वरतांत है जब ल गते आखरी आवतार पर और से पूरे उटे घन Yeah लोगा है कि दसवाम आप और से अभी तो कल की पुरान है ठीक है वट्यप्ट यह जैसे होगा कुछ इसके बारे में रिसर्च में आपको पता चला हो कि आखरी साफ चला है मोलते आखरी आवे जब ये अवत होंगे तो कल्यूग कांत होगा सथ्यूग दुबारा से शुरू होगा जो हमारा पूरा यूग है हमारा cyclic time concept है पूरानों में तो जब चार यूग एक यवाद एक आते रहते हैं तो कल्की के आने से ही नया सथ्यूग दुबारा से आएगा तो यह तो prediction हो गया लेकिन मुझे बहुत इंट्रेसिंग चीज मिली जब में रिसर्च करना थे एक पटिकलर वेब सीरीज जो हम कर रहे हैं उसमें कलकी का मेंशन होता है तो एक रिसर्च में पता चला कि जो टिबेटन माइथालोजी है वहां की टिबेटन में एक जगे का नाम है शंभाला कैसे हमारे हैं शंभाला में कलकी का जनम हो चुका है और अब वहां बड़े हो रहे हैं और वहां अब तयार हो रहे है क्योंकि जो मानेता यह भी है कि जब कलकी पैता होंगे जो जितने बागी जो सारे तिरंजी भी है वो उनका साथ देंगे तो ये उनके अकॉर्डिंग ये शुरू हो ग किया और अपने ब्यूटिफुली कई सारी ऐसी कथाएं हमें सुनाई जो कि मुझे भी नहीं पता तो और आम शोर हमारी ओडियंस में भी बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा इस अपसूर को हम यहां पर एंड करते हैं ठेक है और हम आपको दुबारा जरू बलाएंगे जिसमें हम शियो जी के बारे में और उनकी शापू और उनकी गाथाओं के बारे में बात करेंगें थैंक यू सो माइच थैंक यू थैंक यू रादे रादे